खेल के मैदान पर भारतिय कप्तान विराट कोहली हमेशा ही आक्रामक रहते हैं और कभी-कभी उनकी यही आक्रामकता टीम और उनके लिए बुरी साबित हो जाती है कोहली मैदान पर हमेशा एक्रिव रहते हैं और टीम की हार पर सबसे ज्यादा दुख शायद उनहीं ही होता है लेकिन आज मैच के दोरान कप्तान कोहली से एक ऐसी ही गलती हो गई जिस पर वो अपना गुसा राहिर करने से नहीं रोक सके कोहली के गडबोल हिट्स बोल बॉय एह घटना उस वक्त हुई जब उमेश यादव की गेंद पर बल्ले बाज उपल थरंगा ने शोट खेला और गेंद कोहली के पास से होती हुई सीधी गती से सीमा रेखा पर पहुँच गई इस बात से नाराज कोहली अपने उपर काबू नहीं रख सके और बाउंडरी पर पहुँचते ही उन्होंने गेंद को लात मार कर गेंद को बाउंडरी के पार करने की कोशिश की इस दोरान कोहली के सामने खड़े बॉल बॉय को गेंद लग गई वीडियो में साफ दिख रहा है कि कोहली ने कैसे बॉल बॉय को सामने देखने के बाद भी गेंद को लात मारी जो उसके पैर पर लग गई